ये पहला प्रश्न आप सभी के सामने मॉक टेस्ट टू है हमारा आज का, ठीक है। ये स्पेशल आपका पेडागोजी का रहेगा। पहला प्रश्न क्या कह रहा है, ध्यान से पढ़िए और आंसर करिए। प्रश्न कह रहा है कि डैश के विचार के से, इनके विचार से किसका, वो डैश में आपको चार ऑप्शन दिए गए, ठीक है। इनके अनुसार विचार से जो है बच्चे सक्रिय ज्ञान निर्माता तथा नन्हे वैज्ञानिक हैं, ठीक है। नन्हे वैज्ञानिक हैं जो संसार के बारे में अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं। किसके विचार हैं, कौन कहते हैं कि जो बच्चे हैं उनको नन्हा वैज्ञानिक कहा है इनको, बताओ भाई। लिटिल साइंटिस्ट कहा है बच्चों को किसके द्वारा, किसके विचार हैं ये? तो राइट आंसर आप सभी का देख पा रहा हूँ, बिल्कुल आप लोग डी आंसर कर रहे हैं। वेरी गुड शिवम जी, अमीर नौटियाल जी, रितु बोरा जी, रिया कोहली जी, नीरा जी, लता जी, सभी का स्वागत है। निशी कठै जी, सभी ने डी आंसर दिया जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है। पियाजे इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो इस पियाजे के बारे में हमने जो है थ्योरी क्लासेस भी हम कंटिन्यू करेंगे अब कल से, ठीक है, ये पेडागोजी की। तो पियाजे के बारे में ऑलरेडी काफ़ी कुछ पढ़ भी चुके हैं, है ना। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आओ, प्रश्न नंबर दो। अगर पहला प्रश्न आपका सही हुआ तो अपने आप को एक मार्क्स दीजिएगा, ठीक है, और देखेंगे थर्टी में से आपके कितने सही होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक आधारभूत सहायता का उदाहरण है? देखो आप सहायता करेंगे, उस सहायता का आधारभूत सहायता का एक एग्जाम्पल क्या हो सकता है? अनुबोधन और संकेत देना तथा नाजुक स्थितियों पर प्रश्न पूछना, विद्यार्थियों को प्रेरित करने वाले भाषण देना, ठीक है। देखो अब सहायता का एक उदाहरण है, क्या उदाहरण हो सकता है सहायता का, हेल्प का, है ना। तो प्रश्न पूछने को बढ़ावा दिए बिना स्पष्टीकरण देना, प्रश्न पूछने को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं बल्कि स्पष्टीकरण देने पे ज्यादा, मूर्त और अमूर्त दोनों प्रकार के उपहार देना। तो आपको क्या लग रहा है इसमें आ, क्या हो सकता है इसका सही आंसर बताइए। कोमल जी कह रहे हैं कि इंग्लिश में भी प्रोवाइड करा दीजिए क्वेश्चन, बिल्कुल हम इस पे भी काम कर रहे हैं, आगे से आपको जो है बाइलिंगुअल देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अभी बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हुआ। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया Nishi ji, twin blog, Ami digital, Riya Kohli, सभी का बहुत सही आंसर आ रहा है, ठीक है। तो देखो सहायता की अगर हम बात कर पाए यहाँ पे तो आप क्या लगा पा रहे हैं, आपका आंसर मैं देख पा रहा हूँ ए आ रहा है यहाँ पर, ठीक है, जो कि बिल्कुल सही भी है, सही है आपका आंसर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। अनुबोधन और संकेत देना ताकि नाजुक स्थितियों पर जो है प्रश्न पूछना, ये एक सहायता का एग्जाम्पल हो सकता है, ठीक है। देखो कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं तो थोड़ा इस चीज को आप देखिए, है ना। बिल्कुल इतनी बारीक चीजें आपको उनमें जो है पता होनी चाहिए। आगे बढ़ो, प्रश्न नंबर तीन देखिएगा। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं, कैसे सीखते हैं? वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे कैसे सीखते हैं? पुनर्बलन प्रदान किया जाता है तब, या परिपक्व होने से, अनुकरण से, या वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से। बताइए भाई।
बताइए सभी, भारती जी, दीपा आर्य जी, बताइए अनिल जी, कोमल जी, उमी जोशी, देवा देवांशिका जी, वर्षा आर्य जी, नीतू जी, शोभा मेहता जी, सभी फटाफट से शाहरुख खान जी भी पहुँचे हैं। चलिए आंसर करिए। तो वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे कैसे सीखते हैं? प्रश्न नंबर तीन का सही आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। बिल्कुल आपका जो पाँच यूनिट है ना, पाँच यूनिट, उसी के अकॉर्डिंग आपका ये टेस्ट बनाया गया तीस क्वेश्चन, ठीक है। तो बहुत सिलेक्टिव क्वेश्चन है, अच्छे से इनको करिए और देखिएगा कितनी ज़रूरत है आपको तैयारी की इसमें और, है ना। तो आंसर इसका अलग अलग आ रहा है। भाई देखो वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे जो सीखते हैं वो होगा वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से सीखते हैं। तो वाइगस वाइगोत्स्की के अनुसार बिल्कुल ऑप्शन नंबर जो डी आंसर कर रहे हैं ना भाई, वो बिल्कुल सही है, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा, डी करेक्ट होगा भाई, डी। डन। ध्यान रखिएगा वाइगोत्स्की के अनुसार जो बच्चे सीखते हैं वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से, right, D is a right answer. आगे बढ़ो भाई, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक बालक की वास्तविक आयु 12 वर्ष है और उसकी मानसिक आयु 15 वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी। बताओ भाई, बढ़िया प्यारा प्रश्न है, बताइए। आपको उसकी बुद्धि लब्धि बतानी, यानी कि हम बात कर रहे हैं आईक्यू की बात कर रहे हैं, है ना। आईक्यू कितना होगा उसका? आईक्यू, आईक्यू का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है, मेंटल एज, ठीक है, mental age upon chronological age, chronological age, ठीक है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, मेंटल एज को हम शॉर्टकट में एम ए कहते हैं, एम ए, और क्रोनोलॉजिकल एज को हम कह रहे हैं सी ए, ऐसे बोलते हैं ना, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड ये होगा। इसको अगर हम हिंदी में बोलें तो जो हमारी मेंटल एज है इसको हम कह सकते हैं मानसिक आयु, मानसिक जो उसकी आयु है, ठीक है ना, और जो क्रोनोलॉजिकल एज है वो उसकी हो गई वास्तविक आयु। डन, ये हो गया। इस फॉर्मूले को हम यहाँ पर लगाते हैं तो जो मेंटल एज है उसकी क्या दे रखी है, मानसिक जो आयु है वो पंद्रह वर्ष दे रखी है, तो हम निकाल रहे हैं इसके फॉर्मूले के हिसाब से। तो मेंटल एज जो है पंद्रह वर्ष है, तो ठीक है पंद्रह रख दिया। वास्तविक आयु कितनी दे रखी है, वास्तविक दे रखी है बारह वर्ष, तो लिख दो नीचे बारह वर्ष मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ठीक है। तो काट दो इसको, कोई दिक्कत, चार से काटते हैं, चार तिया बारह, तीन, तीन चौको बारह और पांच तिया पंद्रह, है ना, ये हो गया। अब हमने चार से काट दिया इसको पच्चीस बार, पच्चीस चौको सौ और पच्चीस तिया एक सौ पच्चीस, पच्चीस सॉरी पच्चीस तिया पिचहत्तर हो गए, सॉरी ये पाँच आ जाएगा ना, तीन से काटा हमने, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, डन। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने इसके हिसाब से इसको सॉल्व कर दिया जैसे इसमें बताया। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जो बुद्धि लब्धि का जो फॉर्मूला है या सूत्र है, मेंटल एज जिसको हम मानसिक आयु बटे क्रोनोलॉजिकल एज जिसको हम वास्तविक आयु कह रहे हैं, मल्टीप्लाई उस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। ठीक है, ये किसके द्वारा दी गई, ये अवधारणा या सूत्र ये किसके द्वारा दिया गया बुद्धि लब्धि का? ये सूत्र जो दिया गया है 1912, 1912 में सर्वप्रथम। कौन है ये? जर्मन मनोवैज्ञानिक, नाम बताइए, विलियम स्टर्न। किसके द्वारा? विलियम, विलियम स्टर्न के द्वारा, स्टर्न के द्वारा। ये नाम याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपसे पूछा जाए कि बुद्धि लब्धि का जनक किसे कहा जाता है, या आईक्यू का इंटेलिजेंस क्वेश्चन, या आप कहें बुद्धि लब्धि का जो जनक कहा जाता है वो विलियम स्टर्न को ही कहेंगे। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखना, राइट। तो निकाल लोगे ना इजीली, ये बुद्धि लब्धि अगर निकालने के लिए आपके पास आ जाएगा, ऐसा प्रश्न आ सकता है आपको। वास्तविक, अब देखो ये वास्तविक आयु क्या है, जो उसका बौद्धिक विकास जो हुआ है वो वाली एज है इसकी, ये जितना उसका विकास हुआ, विकास उसका पंद्रह साल के बराबर हो गया, लेकिन उसकी जो एज है, रियल एज है, जो अभी जितना साल वो जी चुका है वो नीचे आएगी। बात समझ रहे हैं? मतलब मान लो कि आपकी एज जो है अट्ठाईस, अट्ठाईस साल है, अट्ठाईस साल की आप अभी, तो वो आपकी नीचे आएगी, लेकिन आपका जो विकास हुआ है, बौद्धिक विकास जो हो गया वो आपकी पैंतीस साल के बराबर हो चुका है, तो वो ऊपर ऊपर आएगा आपका। जो आपका जो मानसिक विकास है, या हम कह सकते हैं मानसिक आयु जो है वो बौद्धिक विकास आपका कहेगा, मतलब उसको हम बौद्धिक विकास कह रहे हैं। जो विकास हुआ वो आएगी ऊपर, जो आपकी रियल एज है वो नीचे आएगी, मतलब जितने साल जिया है, राइट। तो समझ गए होंगे आप इसको इजीली। आगे बढ़ो, 125 सही आंसर था, ठीक है। चलिए बताइए भाई हिमानी जी फटाफट से आंसर। ये यहाँ पर पूरे दे रखी या तालिका देख लो एक बार, बुद्धि वर्गीकरण और आईक्यू रेंज जो है इनकी। प्रतिभावान कहेंगे हम अगर 145 से ऊपर है आईक्यू लेवल, ठीक है, आईक्यू रेंज जो है 145 से ऊपर है उसको हम कहेंगे प्रतिभावान। 135 से 145 के बीच को हम कहेंगे बहुत श्रेष्ठ, ठीक है, और 125 से 135 को बेहतर, 115 से 125 को औसत से ऊपर, और 90 से 115 को कहेंगे औसत। ये प्रश्न बन सकता है, ध्यान रखना इसको। ये इनका लेवल क्या है, रेंज क्या कहेंगे, ठीक है। 125 से 135 को बेहतर है ना, औसत क्या होगा 190 से 115 औसत हो गया, औसत से कम हो गया 80 से 90, सुस्त और सीमा रेखा हो गया 70 से 80, कमजोर दिमाग मोरोन 50 से 70, मूर्ख कहेंगे 25 से 50 और बेवकूफ हो गया 0 से 25। ये आईक्यू रेंज है इनकी, ठीक है, तो ये आपको पता होगा। डन, आगे बढ़ो, प्रश्न नंबर पांच पे हम पहुंचे हैं। देखिएगा बहुत प्यारा प्रश्न है, आंसर करिए फटाफट से। क्या कह रहे हैं, निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का अधिकार विधेयक लोकसभा में कब पारित हुआ भाई? तो ये कब पारित हुआ? निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का जो अधिकार है ये विधेयक लोकसभा में कब पारित हुआ? दीजिए आंसर।
बताइए, सभी लोग आंसर करेंगे, सभी करिए आंसर। हिमानी जी, क्रैक वर्जन और खनम नूर जी, शिवम जी, जगदम्बा रयाल जी, फटाफट से सभी लोग आंसर करिए। बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग, दीजिए। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? देखो तीस में से आपका स्कोर कितना होता है ये जानना है आपको, ठीक है ना। कोई इशू नहीं है, इस बार गलतियाँ होगी पर हम सीखेंगे उन गलतियों से, ठीक है। तो घबराएँ नहीं अगर स्कोर कम हो रहा है, लेकिन आगे के लिए तैयारी करने के लिए आपको ये मिल जाएगा कि भाई तीस में से मेरे इतने ही नंबर आ रहे हैं तो मुझे और तैयारी करने की जरूरत है, है ना। तो correct answer option number D होगा इसका ना भाई। आठ अगस्त नहीं होगा, आठ अगस्त होगा चार अगस्त होगा, जल्दी बताओ भाई। नहीं नहीं आठ अगस्त नहीं होगा भाई, चार अगस्त होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, ठीक है ना। चार अगस्त 2009 करेक्ट होगा इसमें, ध्यान रखिएगा रिया जी, है ना, नीतू जी, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, इसका आंसर चार अगस्त होगा। निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिकार जो विधेयक लोकसभा में पारित हुआ चार अगस्त 2009। आगे बढ़ो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आए हम प्रश्न नंबर छह, कोलबर्ग। कोलबर्ग के अनुसार जो है बच्चे कैसे सीखते हैं? बच्चे सीखते हैं संज्ञानात्मक विकास के चरण से, शारीरिक विकास के चरण से, संवेगात्मक विकास के चरण या फिर नैतिक विकास के चरण। क्या सीखते हैं भाई? कोलबर्ग के अनुसार बच्चे सीखते हैं संज्ञानात्मक विकास के चरण या फिर शारीरिक विकास के चरण या संवेगात्मक या नैतिक विकास के चरण। तो देखिए भाई, ये कोलबर्ग के अनुसार जो है इसका जो सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, नैतिक विकास। कोलबर्ग के अनुसार जो है बच्चे सीखते हैं नैतिक विकास के चरण, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा कोलबर्ग के अनुसार। डन, आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, प्रश्न नंबर सात, बहुत प्यारा प्रश्न है। किसने कहा दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू है? बताओ भाई। दर्शन, ये आपको जब आपने सिलेबस देखा होगा, सिलेबस में आपने पहली यूनिट देखी होगी और पहली यूनिट का पहला टॉपिक आपने देखा होगा दर्शन और शिक्षा, देखा नहीं देखा? तो वहीं से ये प्रश्न बना है। दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू है, ये किसने कहा? सुकरात ने कहा, लॉस्की ने कहा, फ्रोबेल ने कहा या फिर फ्रोवेल है, फ्रोवेल ने कहा या फिर रॉस ने कहा है। प्रश्न नंबर सात, दीजिए आंसर। चलिए, काफी चीजें आपको यहाँ से लग जाएगी, तैयारी का लेवल क्या है, किस लेवल की तैयारी करनी है, कि, किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं, है ना। तो मैं सभी का आंसर देख पा रहा हूँ, डी आंसर, वर्षा जी, राकेश जी, रिया जी, सभी डी कह रहे हैं आंसर, है ना, जो कि बिल्कुल सही भी है। रॉस बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, रॉस इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। रॉस ने जो है कहा है दर्शन और शिक्षा एक ही सिक्के के दो पहलू है, ठीक है। Done, option number D correct होगा प्रश्न नंबर सात का। ऋतु जी अभी आठवां क्वेश्चन तो कराया नहीं, आप आठ का डी कह रहे हो, सात क्वेश्चन नंबर सात है ये, ठीक है। आगे बढ़ो, आठवां प्रश्न अब आया। अब आठवां प्रश्न क्या कह रहा है देखिएगा, अधिगम प्रक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? अधिगम प्रक्रिया, ध्यान से इसको समझियो, अधिगम प्रक्रिया के बारे में बताना, गलत बताया इसमें से, तीन बात गलत है इसमें से, नहीं कथन गलत है, कौन सा गलत है? तीन सही है, एक गलत होगा, है ना, वो बताना है। तो अधिगम प्रक्रिया के बारे में गलत कौन सी बात हो रही है? अधिगम एक निरंतर प्रक्रिया है, क्या ये बात सही है? बताना जरा, क्या लगता है आपको? ये बात तो सही है भाई, अधिगम एक निरंतर प्रक्रिया है, चलती रहती है भाई, है ना, तो ये बात तो सही है, तो ये तो हमारा आंसर नहीं हो सकता इस क्वेश्चन का। अच्छा डी पे चलते हैं, अधिगम चक्रीय रूप में होती है, अनुरेखीय रूप से नहीं, चक्रीय रूप से, ये बात भी बिल्कुल सही है, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। सी ऑप्शन पे आते हैं, अधिगम व्यक्तिगत एवं पर्यावरणीय कारकों पर आधारित है, सिंपल सही सही बात है भाई, ये व्यक्तिगत भी हो सकती है और पर्यावरण के कारकों पर भी आधारित हो सकती है, ये बात भी बिल्कुल सही है। एक ही ऑप्शन बचता हमारे पास बी, यही आंसर होगा भाई, ठीक है ना। ये अधिगम प्रक्रिया का गलत कथन होगा। अधिगम प्रक्रिया में त्रुटियाँ और गलतियाँ अप्रासंगिक है, ये बात बिल्कुल गलत है। अधिगम प्रक्रिया में जो है त्रुटियाँ और गलतियाँ अप्रासंगिक है, ये बात कह रहा है जो कि गलत है, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। इस क्वेश्चन के साथ हमें तीन जानकारियाँ भी मिल रही है। अधिगम एक निरंतर प्रक्रिया है, ये एक चक्रिय रूप में होती है अधिगम, है ना, ये व्यक्तिगत और पर्यावरणीय कारकों पर आधारित होती है। तो तीन पॉइंट हमें अधिगम प्रक्रिया के बारे में यहीं से पता चल गया। गुड डन। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़िए, प्रश्न नंबर नौ, निम्न में से कौन सी कौन सा प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है? तो देखो जो ये प्रकृतिवादी हैं, आदर्शवादी हैं, है ना, ये इनके बारे में हमें अच्छे से पता होना चाहिए कि किसने किस में बारे में क्या चीज़ कही है, है ना। तो बताइए इस क्वेश्चन का आपको सही आंसर क्या लग रहा है। तो प्रकृतिवादी जो थे उनका दृष्टिकोण इनमें से कौन सा नहीं है? तो अब उनका दृष्टिकोण आपको समझ में आ जाना चाहिए कि प्रकृतिवादियों ने क्या कहा था, आदर्शवादियों ने क्या कहा था, है ना, उनका दृष्टिकोण क्या था। कंपैरिजन भी आपको आना चाहिए प्रकृतिवादियों आदर्शवादियों में, इनके बीच में आपको कंपैरिजन भी आ, आ जाना चाहिए, तब चीजें बहुत अच्छा अच्छे से समझ में आती है, है ना। चलिए आगे बढ़ो। देखो भाई, प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है, ठीक है, दीजिए आंसर। जी बताइए। आ, कुछ कह रहे हैं कि आ, हिंदी में प्रॉब्लम हो रही है। मैं मानता हूँ हिंदी में प्रॉब्लम ज़रूर हो रही होगी आपको, पर देखो भाई समझो इस बात को, आपका सिलेक्शन हो गया एलटी में, टीचर बन गए, प्राइवेट स्कूल में जाओगे पढ़ाने के लिए? नहीं ना, हिंदी हिंदी स्कूलों में पढ़ाओगे ना, सरकारी स्कूलों में पढ़ाओगे, और सरकारी स्कूलों में पढ़ाओगे तो आपको लगता है कि बच्चों को वहाँ पर इंग्लिश में इतने अच्छे होंगे कि वो पूरे इंग्लिश में पढ़ रहे होंगे, नहीं ना। आपको अपने लेवल को हिंदी में ढालना पड़ेगा। आपको बच्चों को इंग्लिश में आपको पता है, लेकिन आपको उनको हिंदी में भी बताना पड़ेगा, है ना। तो थोड़ा तैयारी यहीं से कर लो कि आप टीचर बनने जा ही रहे हैं तो बच्चों के लिए भी तैयार कर लो भाई, प्रकृतिवादी बोलोगे वहाँ पे, तभी बच्चे समझ पाएँगे बढ़िया तरीके से, है ना। तो आपको दोनों सब्जेक्ट का अच्छा, मतलब दोनों में अच्छा हो, इंग्लिश भी हो हिंदी भी हो, ठीक है, लेकिन आप इग्नोर ना करें हिंदी को, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। बाइलिंगुअल लेके चलें, मैं कोशिश करूँगा अगली क्लास जो भी आएगी उसमें दोनों बाइलिंगुअल रखेंगे हम, ठीक है। तो आज मैनेज कर लीजिए आप लोग। तो प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण, सभी का आंसर आ रहा बी, सब चेक कर लेते हैं। बालक स्वर्ग से आभा के बादल के साथ आधा आता है, ये प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण हो सकता है या नहीं है, बताइए क्या लग रहा है आपको। दूसरा, शक्ति के अधिकार का जन्म नहीं होता, शक्ति से, शक्ति से अधिकार का जन्म नहीं होता। बालक क्या होगा इस पर विचार न करके इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि वह क्या है। शिक्षा जीने के लिए तैयारी नहीं बल्कि स्वयं जीवन है। बहुत प्यारा प्रश्न, प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है इनमें से। तो यहाँ पर मैं देख पा रहा सबके अलग-अलग आंसर आ रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी होगा, डी। ये प्रकृतिवादियों का दृष्टिकोण नहीं है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, ये इसका सही आंसर हो जाएगा भाई। तो आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स में, ये आपके लिए एच डब्ल्यू है, तो ये आ, किसका है, ये किसके दृष्टिकोण से आ, जो है बात कही गई है, ये वाला शिक्षा जीवन के लिए तैयारी नहीं बल्कि स्वयं जीवन है। तो right answer option number D होगा। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा इसको, ठीक है। एच डब्ल्यू भी है, इसको ध्यान से आप सर्च करिए। आगे बढ़ो, शिक्षा द्वारा सत्यम शिवम और सुंदरम के उद्देश्य को अपनाया जाना चाहिए, ये विचारधारा किसकी है बताओ। आदर्शवाद की है, प्रकृतिवाद की है, यथार्थवाद की है, प्रयोजनवाद की है, किसकी है। और आपको बता दूँ इनमें आप ना कंपैरिजन कर लें, आज ही इस काम को आप जरूर करना, अंतर आपको इनमें आना चाहिए तभी ये बात समझ आएँगी। आपको इनके बीच में कंपैरिजन आना चाहिए, अगर आप कंपैरिजन करोगे तभी समझ में आएँगे ये। अगर आपने सिर्फ पढ़ लिया आदर्शवाद ये है, प्रकृतिवाद ये है, यथार्थवाद ये है, प्रयोजनवाद ये है, अगर आपने पढ़ लिया इनको तो लगभग सिमिलर ही लगेंगे। आप इनमें कंपैरिजन करना, चाहे आप गूगल पे सर्च करके या यूट्यूब पे या कोई बुक पे, किसी पे भी कंपैरिजन देखना इनके बीच में, आदर्शवाद और प्रकृतिवाद में क्या अंतर है, तो वहाँ से आपको इनकी विचारधारा आपको निकल के आ जाएगी। अभी सत्यम शिवम और सुंदरम की जो बात हो रही है ये होती है आदर्शवाद में, है ना। तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। आदर्शवाद विचारधारा है ये, सत्यम शिवम और सुंदरम की। डन, आगे बढ़ो।
आइडियलिज्म। आगे बढ़ो भाई। अब रूसो द्वारा प्रतिपादित शिक्षा पद्धति थी, रूसो के बारे में आपने पढ़ा होगा बहुत अच्छे से, है ना, सिलेबस में प्रॉपर दिया है रूसो, प्लेटो, अरस्तु, है ना। दीजिए आपको बताना है रूसो द्वारा प्रतिपादित शिक्षा पद्धति थी कैसी थी? रटकर सीखना, पुस्तकीय ज्ञान से, क्रिया द्वारा सीखना, या इनमें से कोई भी नहीं। दो भाई, अब रूसो ने क्या कहा था? रटकर सीखना या पुस्तकीय ज्ञान से या क्रिया के द्वारा सीखना। तो भाई रूसो दीजिए। शिवम जी कह रहे कि आप नहीं कराओगे। शिवम जी मैं भी कराऊँगा, बिल्कुल हम कराएँगे इसको, है ना। हमारा जो पेडागोजी वाला है, पेडागोजी जो है वो हमारी थ्योरी क्लासेस जो है कल से शुरू हो जाएगी। मतलब मतलब एक प्रॉपर वो सिलेबस के हिसाब से हम चलेंगे ना, तो थ्योरी भी आपको यहाँ पर यूट्यूब पे मिलती रहेगी, कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन किसी को जल्दी है तो आप चेक कर सकते हैं ना, इसको लिख लीजिए कहीं कि आप कंपेरिजन खुद से करेंगे तो बढ़िया रहेगा। हम जब हमारा टॉपिक आएगा हम उस दिन करेंगे उसको, है ना। बिल्कुल, तो सभी कह रहे हैं कि बिल्कुल लर्निंग बाय डूइंग, क्रिया द्वारा सीखना, correct answer option number C correct हो गया है, सभी ने दिया है, बिल्कुल सही दिया है, ठीक है। तो रूसो के द्वारा जो है शिक्षा पद्धति क्रिया द्वारा सीखना है ना, डन, तो सी करेक्ट हो जाएगा। नंबर बारह आते हैं हमारे पास, सुकरात की विचारधारा क्या थी? अब आपको देखो ये भी पता होना प्रकृतिवादी कौन थे, प्रयोगवादी, आदर्शवादी, यथार्थवादी, तो उनमें से ये पता होना चाहिए कि ये किसकी विचारधारा क्या थी, सुकरात की क्या थी, रूसो की क्या थी, प्लेटो की क्या थी, अरस्तु की क्या थी, जितने भी हमारे ये रहे हैं, ठीक है। तो इनके सबके बारे विचारधाराएँ आपको पता होनी जरूरी है। अब जैसे यहाँ पर पूछ दिया सुकरात की, अब इनकी विचारधारा क्या थी बताओ, प्रकृतिवादी या प्रयोगवादी, आदर्शवादी, यथार्थवादी, बताओ। सुकरात के बारे में आपने काफी कुछ सुना होगा, पढ़ा होगा, है ना। प्लेटो के गुरु गुरु हैं, सी दीजिए आंसर। सुकरात एक यूनानी दार्शनिक थे और आप प्राचीन काल में तीन महान व्यक्तियों की बात हो रही होती है, प्लेटो, अरस्तु और सुकरात के बारे में, है ना, प्राचीन काल में। तो वहीं में हम ये जो थे आदर्शवादी है, बिल्कुल सही आंसर नहीं, प्रकृतिवादी नहीं आदर्शवादी थे भाई, विचारधारा इनकी सुकरात। सुकरात जो थे वो आदर्शवादी विचारधारा के थे, तो सी करेक्ट होगा इसका आंसर। अलग अलग आंसर है इसका, ठीक है, सी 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 डाइन इसका जो सही होगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं हम। देखो भाई, एक आधुनिक भारतीय शिक्षा शास्त्री जो असत्य प्रकृतिवादी थे, बताओ भाई, असत्य प्रकृतिवादी जो थे वो कौन थे? विवेकानंद जी, रविन्द्रनाथ टैगोर जी, अरविंदो जी या जे कृष्णमूर्ति? सिलेबस, सिलेबस में है ना ये सारे दिए रखे हैं आपके पास, यूनिट वन में चेक करना आप, सारे दिखेंगे आपको वहाँ पर, प्लेटो, अरस्तु, है ना, इसके अलावा रूसो, है ना, और ये हमारे जो भारतीय दार्शनिक हैं जिसमें हमारे विवेकानंद जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंदो, है ना, और गिजू भाई वदेगा, है ना, इसके अलावा और भी बहुत सारे दिखेंगे आपको, तो वो सब हम कर रहे होंगे। तो यहाँ पर आंसर बताओ इसका क्वेश्चन का क्या होगा। ये जो असत्य प्रकृतिवादी जे थे शिक्षा शास्त्री, जो एक असत्य प्रकृतिवादी थे वो थे, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही प्यारा, सभी ने आंसर दिया है, बहुत बढ़िया, रविंद्रनाथ टैगोर जी, बिल्कुल करेक्ट। नहीं नहीं, ये कह रहे हैं कुछ लोग, इसका सही आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर जी। देखिए थोड़ा सा भी अगर आपने पढ़ा होगा ना स्टार्टिंग इसका, तो ये बात तो पहले ही लिखी जाती है, एक असत्य प्रकृतिवादी थे भाई रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है। तो इसका अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं ना तो हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करिए उत्तराखंड एग्जाम मेंटर नाम से, वहाँ पर आपको नोट्स मिल जाएँगे पूरे के पूरे। और अब हम इसमें कुछ अपडेट लेके आ रहे हैं, हम प्रॉपर ई बुक फॉर्मेट में दे रहे हैं, मतलब पाँच यूनिट है, हमने क्या किया है यूनिट वन अलग अलग फोल्डर बनाए हैं, यूनिट टू ऐसे करके यूनिट थ्री, यूनिट फोर और यूनिट फाइव। हम क्या कर रहे हैं, एक यूनिट की एक ही पीडीएफ बना रहे हैं, ई बुक बना रहे हैं, जो भी दो तीन सौ पेज की बनेगी, एक ही आप उसको ई बुक को डाउनलोड करोगे और आपकी एक यूनिट उसमें पूरी रहेगी। ऐसा हमारा काम चल रहा है। अभी हम टॉपिक वाइज अपलोड कर रहे हैं वहाँ पे, लेकिन बाद में हम वही करेंगे, एक यूनिट की एक ई बुक मिलेगी, ताकि आप एक ही ई बुक को डाउनलोड करके उसको प्रिंट आउट करवा के एक यूनिट से बढ़िया तरीके से कवर कर सकते हैं एक पीडीएफ से। तो पाँच पीडीएफ में हम अपलोड करके पाँच यूनिट फिनिश करेंगे। तो उसके लिए हमारे एप्लीकेशन को जरूर देखें आप लोग। डन, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम पहुँच गए फोर्टीन पे। किसने कहा था कि शिक्षा वह प्रक्रिया है जो बालक की आंतरिक शक्तियों को बाह्यतम बनाती है? बताओ भाई, इंटरनल और एक्सटर्नल पावर की बात चल रही है यहाँ पर। तो शिक्षा वो प्रक्रिया है जो बालक की आंतरिक शक्तियों को बाह्यतम बना लेती है। चलिए भाई, बहुत प्यारा प्रश्न है। सुकरात ने कहा पेस्टालॉजी, प्रोवेल या फिर नन। विजय सिंह जी देखो, समझेंगे ना हम डिटेल में जब हम पढ़ रहे होंगे, थ्योरीली चलेंगे हम, ठीक है। कल से आप जो है हम थ्योरी क्लास करेंगे पेडागोजी की, तो समझेंगे वहाँ पर हम अच्छे से इनके बारे में, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से समझ आएँगे कि ये प्रकृतिवादी थे, यथार्थवादी थे या फिर आदर्शवादी थे, क्या चीज़ होती तभी समझ पे पाए आप पाएँगे हम, है ना। तो थ्योरी करेंगे तब मजा आएगा।
तो बीच बीच में टेस्ट भी देना जरूरी है ताकि हमें ये लगे ना क्वेश्चन किस लेवल के बनेंगे एग्जाम में, हम तैयार है कि नहीं है, है ना, कितना डीप पढ़ना होता है, ये चीज़ें हमें टेस्ट से ही लगता है, है कि नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग फ्रोवेल दे रहे हैं, फ्रोवेल ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं आप लोग, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। ये फ्रोवेल का ने ही कहा था ये कि शिक्षा वो प्रक्रिया जो बालक की आंतरिक शक्तियों को बाह्यतम बनाती है। तो right answer option number C correct होगा, फ्रोवेल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पंद्रहवां क्वेश्चन, कौन सा कथन सत्य है? अब इसको ध्यान से समझिएगा। अब आपको विकास क्या होती है, अभिवृद्धि क्या होती है, ये अगर आपको पता है तो प्रश्न इजीली निकल जाएगा। आपको बताना है इसमें से कथन सही, सही बात जो है, सही कथन क्या है। तो पहला कह रहे कि विकास अभिवृद्धि को प्रभावित करता है। बताओ भाई, क्या विकास अभिवृद्धि को प्रभावित करता होगा? दूसरा, अभिवृद्धि की कोई सीमा नहीं है, क्या ये बात सही है? अभिवृद्धि की कोई सीमा नहीं है। और तीसरा कह रहा है कि अभिवृद्धि विकास को प्रभावित करती है। देखो, अगर आपको विकास और अभिवृद्धि पढ़ी है ना तो झटके में आंसर निकल जाएगा। और ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं विकास का संबंध केवल दृश्य अंगों से होता है। तो इसमें से एक कथन सही है जो कि मैं देख पा रहा हूँ, L T crack version 2.0 बिल्कुल सही दे रहे हैं, और नीसी कट है जी बिल्कुल ठीक है, सरप्राइज कार्डिनल जी बिल्कुल ठीक है, शिवम जी बिल्कुल करेक्ट, रिया जी बिल्कुल सही है, अलकनंदा राणा जी बहुत बढ़िया, दिवांशी जी, चित्रा जी और मिकी, आ, सभी ने बिल्कुल सही दिया है। देखो अभिवृद्धि जो है दोस्तों ये विकास को प्रभावित करती है, विकास अभिवृद्धि को भी प्रभावित नहीं करेगी, ठीक है ना। तो इस बात को ध्यान में रखना। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसको तो स्टार लगाओ तो मेरी तरफ से ती, तीन स्टार, ठीक है, सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का। अभिवृद्धि विकास को प्रभावित करती है, ये बात सही है इसमें। आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रश्न नंबर 16, शिक्षा को किस वर्ष समवर्ती सूची में डाला गया? तो आपने पढ़ा हो ये, तो आपने पॉलिटी भी कहीं पढ़ी होगी, तो पॉलिटी में आपने ये सूची पढ़ी होगी, समवर्ती सूची, राज्य सूची, है ना। तो उसमें हमारा क्या आता है, ये प्रश्न बोला है समवर्ती सूची में डाला गया कब? तो आपने ये बयालीसवां संविधान संशोधन पढ़ा होगा, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976, ठीक है, कब हुआ था? बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ, अमेंडमेंट कब हुआ? 1976 में हुआ। और इसके द्वारा क्या किया गया, पाँच विषयों को राज्य सूची से हटा करके, कितने? पाँच विषयों को, ये आपके लिए होमवर्क है भाई, पाँच विषयों को राज्य सूची से हटाकर, राज्य सूची से हटाकर किसमें जोड़ा गया? समवर्ती सूची में जोड़ा गया।
इस अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है। समवर्ती पाँच विषय आपके लिए होमवर्क है, ये पाँच विषय कौन कौन से हैं, ये आपके लिए एच डब्ल्यू क्वेश्चन है, ठीक है। तो यही पूछ रहा है कि शिक्षा को किस वर्ष समवर्ती सूची में डाला गया, तो ये इसी वर्ष डाला गया 1976, बयालीसवां संविधान संशोधन। डन, क्लियर है ये बात, आगे बढ़ो। प्रश्न नंबर सत्रह देखो भाई, सीखने के वक्र किसके सूचक है? अनि, अनिरुद्ध सेमवाल जी आप कह रहे हैं इंग्लिश में भी कर दो क्वेश्चन, बिल्कुल अनिरुद्ध जी अगली बार पक्का हंड्रेड परसेंट हम जो है इसको बाइलिंगुअल करेंगे, हिंदी भी रखेंगे इंग्लिश भी। मुझे पता है बहुत सारे इंग्लिश मीडियम से दिक्कत होती है, मैं इस बात को मानता हूँ, पर क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे टिपिकल वर्ड भी होते हैं, हिंदी में बहुत खतरनाक उनका मीनिंग आ जाता है, तो अगली बार से पक्का उसके हम क्या करेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों बाइलिंगुअल रखेंगे, ठीक है। तो आज मैनेज कीजिएगा थोड़ा बहुत, ठीक है ना। चलिए, तो सीखने का जो वक्र है ये किसके सूचक है? सीखने की प्रगति का सूचक है ये, या फिर मौलिकता का, या फिर गत्यात्मक स्वरूप का, या रचनात्मक स्वरूप का? बताओ। सीखने का वक्र जो है, अगर आपने ये वक्र वाला पढ़ा है ना तो आप इजीली इसको निकाल पाएँगे। ये प्रगति का सूचक होता है, मतलब सीखने का जो वक्र है ये प्रगति दिखाता है, या मौलिकता का सूचक है, या फिर गत्यात्मक स्वरूप का, या रचनात्मक स्वरूप का। बहुत बढ़िया, वेरी गुड राधे मिश्रा जी, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये प्रगति का सूचक होता है, सीखने का वक्र प्रगति का सूचक, ए करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ो, अट्ठारह पे हम पहुँचे भाई। देखो जिस वक्र रेखा से, देखो इसीलिए कहा ना वक्र वाला ये जरूर देखेंगे आप लोग, ये वक्र रेखा जो है ना इसको समझेंगे हम थ्योरी क्लास में। वक्र रेखा में प्रारंभ में सीखने की गति क्या होती है? तीव्र होती है, बहुत तेज से ऊपर जल्दी जल्दी सीखता है, और बाद में वो जो सीखने की गति धीमी हो जाती है, मंद हो जाती है। तो वो किस प्रकार का वक्र कहेंगे हम उसको, ये आपको बताना है। प्रश्न समझ में आ गया ना। वक्र रेखा जो प्रारंभ में सीखने की गति इसमें बहुत तीव्र होती है और बाद बाद में जो सीखने की गति धीमी हो जाती है, मंद हो जाती है, वो कौन सा वक्र होगा? उन्नतोदर वक्र होगा, नद नलोदर वक्र होगा, मिश्रित वक्र रेखा होगा, या वक्र रेखा नहीं होगी, नहीं होती है ये, क्या होगा बताइए भाई। बिल्कुल इसको हम कहेंगे ये उन्नतोदर होगा भाई, उन्नति उन्नतोदर। शुरुआत में ही ये खूब जो स्पीडली जो है सीखने की जो क्षमता इसके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, और बाद बाद में ये थोड़ा मंद हो जाती है, जो जनरली हमारे साथ होता ही है, है ना। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर उसका जो होगा हमारा आंसर बिल्कुल इसका ए होगा, ना कि बी। बहुत सारे कुछ इसका बी कह रहे हैं, लेकिन ये बी नहीं होगा भाई, ये ए होगा, याद रखना इसको, उन्नतोदर वक्र होगा ये, सब बी कह रहे हैं, ए होगा भाई इसका ए होगा, चेक कर लें आप लोग, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ो।
प्रश्न नंबर 19 पे हम पहुँचे हैं, देखिएगा। समावेशन का सबसे अच्छा वर्णन बताओ आपको। समावेशन की जो सही डेफिनेशन आपको नजर आ रही है इसमें से, जो समावेशन को एक बढ़िया तरीके से आपको यहाँ पर समझा पा रहा है, वो क्या होगा आपको बताना, दीजिए आंसर। यह एक विश्वास है जो कि बच्चों की अपनी योग्यताओं के अनुसार अलग किया जाना चाहिए। यह एक विश्वास है कि कुछ बच्चे कभी कुछ सीख ही नहीं सकते। ये समावेशन बोल रहा है ये। ये एक दर्शन है कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय प्रणाली में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। यह एक दर्शन है कि बच्चे ईश्वर के विशेष उपहार है। समावेशन कोई दर्शन की बात नहीं है। समावेशन ये विश्वास है कि बच्चों को अपनी योग्यताओं के अनुसार अलग किया जाना चाहिए। नहीं भाई, योग्यता उस किसी में ज्यादा है कम है उसके अनुसार हम अलग नहीं करेंगे ना उनको, ये बात नहीं है सही। ये समावेशन ये बात नहीं है, अलग तो करने की कोई बात ही नहीं करता। समावेशन का मतलब होता है समान भाव से लेना सबको, है ना, मतलब सभी के लिए समानता का भाव रखना। तो ये हमें ऑप्शन नंबर सी में नजर आ रहा है, क्योंकि अगर हम बी को देखें तो कुछ बच्चे कभी कुछ सीख ही नहीं सकते, नेगेटिव बात हो रही पूरी तरह से। सी में ये साफ बात क्लियर हो रही है कि एक दर्शन है जो सभी बच्चों को नियमित विद्यालय प्रणाली में समान शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। तो सी करेक्ट होगा हमारा, है कि नहीं? बिल्कुल, आगे बढ़ो, नंबर 20 पे पहुँचे हम, ठीक है। वंचित वर्ग, वर्ग को पृष्ठभूमि के बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को चाहिए कि क्या? अब दो भाई, वंचित वर्ग समझ रहे हैं ना आप, जो परीक्षा, जो मतलब स्कूल या विद्यालय शिक्षा से दूर रहे हैं, अब उनके लिए ऐसे बच्चों को हमें हमें शिक्षा देनी है, ठीक है। अब हम उनके लिए शिक्षा प्रदान करने के लिए शिक्षक को क्या चाहिए? आप अपने आप को मानिए, यहाँ पर आप शिक्षक है, आप टीचर है स्कूल में, और ऐसे वर्ग के बच्चों को जो शिक्षा से बहुत दूर दूर इनका नाता नहीं रहा है, तो उन बच्चों को आप शिक्षा प्रदान के लिए आप क्या करेंगे? उन्हें बहुत बहुत सा लिखित कार्य देंगे, है ना। अब जो ऐसे बच्चे आपके पास आ गए हैं तो उन बच्चों को आप कैसे करेंगे? बहुत सारा लिखित कार्य देंगे क्या उन्हें, या उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चा में शामिल करेंगे, या उन्हें कक्षा में अलग बिठाएँ, या उन पर ध्यान दें क्योंकि वे दूसरे शिक्षार्थियों के साथ अंतःक्रिया नहीं कर सकते हैं। क्या करेंगे इनमें से क्या सही होगा बताओ, दीजिए। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखो सिंपल सी बात है, लिखित कार्य देने से क्या हो जाएगा भाई, लिखने से उनका क्या हो जाएगा? उनका इस प्रकार से शिक्षा में जो ये जो बाकी बच्चों की तरह वो बन पाएँगे अगर लिखने का काम दिया जाए उनसे? बिल्कुल नहीं है, ये बात तो बिल्कुल बनती ही नहीं है। अगर हम सी को देखें, कक्षा में अलग बिठाना, ये तो बिल्कुल नेगेटिविटी आ गई ना, हम उन बच्चों को अलग ही ले रहे हो तो और भी ज़्यादा हो जाएँगे, डिमोटिवेट हो जाएँगे, हमें अलग ही बिठाया जा रहा है, हमें कुछ नहीं आता, बहुत ज़्यादा वो नेगेटिव वाला उनमें वो चला जाएगा। तो ये बात तो बिल्कुल गलत है भाई, है ना। कक्षा अलग तो हम बिठाने को सोचेंगे ही नहीं उनको। देखो, और अभी हमने पीछे पढ़ा कि समा समावेशन वाली बात है, है ना, उसको भी हमें माइंड में लेके चलना चाहिए। अब आता हमारे पास डी ऑप्शन। डी ऑप्शन ये कह रहे हैं कि उन पर ध्यान दें क्योंकि वे दूसरे शिक्षार्थियों के साथ अंतःक्रिया नहीं कर सकते। तो ये हो सकता है क्या? और ऑप्शन नंबर बी देखो, उनके बारे में अधिक जानकारी जुटाने का हमें प्रयास करें और उन्हें कक्षा में होने वाली चर्चा में शामिल करें, बिल्कुल, ताकि वो अपनी बातों को निकाल पाएं। वो अगर जब वो चर्चा में भाग लेंगे तो उनके अंदर जो कुछ है वो बोल पाएंगे और अपने आप को थोड़ा कैसे महसूस कर पाएंगे कि मतलब एक खुल के उनके अंदर बोलने का वो आ जाएगा ना। तो मेरे हिसाब से और बिल्कुल बिल्कुल यही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर जो है इसका बी होना चाहिए भाई। क्या होना चाहिए? बी होना चाहिए। मानते नहीं मानते आप सभी? करेक्ट। कुछ लोग डी कह रहे हैं, लेकिन आपको बता दूं डी आंसर इसका नहीं होगा। अगर हम देखें, उन पर ध्यान दें क्योंकि दूसरे शिक्षार्थियों के साथ अंतःक्रिया नहीं कर सकते, तो हम पहले ही उनको नेगेटिव मान ले रहे हैं। क्यों नहीं कर सकते वो अंतःक्रिया? कर सकते हैं अगर हम उनको उनको मौका देंगे तभी तो पता चलेगा। हम पहले ही उनको नेगेटिव ना माने, है ना। तो राइट आंसर इसका बी करेक्ट होगा भाई। हम उनके बारे में जानकारी जुटाएंगे, ज़्यादा जानेंगे ये कहाँ से आ रहे हैं, किस वर्ग, मतलब इनकी परिस्थिति क्या है, फैमिली बैकग्राउंड क्या है, वहाँ का किस इन्वायरमेंट क्या है इनके आसपास, वो समझेंगे और कक्षा में जो चर्चा हो रही है उसमें उनको शामिल करेंगे ताकि वो अपनी बात को रख पाएँ, है कि नहीं। चलिए इसमें बी करेक्ट होगा। शिक्षा से मेरा अभिप्राय बच्चे और मनुष्य के शरीर, मन और आत्मा की सर्वोमुखी विकास से है। शिक्षा की यह परिभाषा किसने दी? बताओ भाई, ये परिभाषा किसकी है? ध्यान से पढ़िए इस परिभाषा को। शिक्षा से मेरा अभिप्राय क्या है? बच्चे और मनुष्य के शरीर, मन और आत्मा के सर्वोमुखी विकास से है। शिक्षा की बात हो रही है, शिक्षा को बता रहे हैं। क्या है शिक्षा? बच्चे और मनुष्य के शरीर, मन और आत्मा का सर्वोमुखी विकास करना, वो शिक्षा है। दोबारा क्या बोल रहे हैं, शिक्षा क्या है? अब बच्चे और मनुष्य का जो शरीर और मन और आत्मा का जो विकास है वो शिक्षा से अभिप्राय बता रहे हैं। ये परिभाषा कौन दे रहे हैं? महात्मा गांधी जी दे रहे हैं, बिल्कुल सही बात है। तो ये महात्मा गांधी जी के अनुसार ये परिभाषा दी गई है शिक्षा की, right. Option number D correct होगा इस क्वेश्चन का। सभी ने दिया भाई, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बाईसवां क्वेश्चन पे हम पहुंच गए हैं। ठीक है, अब देखो ये हमारे भारतीय दर्शन शास्त्री, इनको उनके जन्म वर्ष के कालक्रम में व्यवस्थित करो। लो जी, कितना क्वेश्चन सिंपल बन गया ये। आपको इनके जन्म भी पता होना चाहिए भाई, ये आपके सिलेबस में अरविंदो घोष है, स्वामी विवेकानंद, कृष्णा मूर्ति, रविन्द्रनाथ टैगोर। अब इनका आपको जन्म पता हो तो आप इजीली इनको लगा पाएँगे। ये आपके ऑप्शन यहाँ पर, option number A, B, C और डी। अब अरविंदो घोष जी का जन्म कब हुआ? अठारह सौ बहत्तर में, है ना। और स्वामी विवेकानंद का विवेकानंद का तिरसठ में ना, अठारह सौ तिरसठ में, सिक्सटी थ्री में। और कृष्णा मूर्ति जी का अठारह सौ पिचानवे में और रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जो जन्म हुआ अठारह सौ इकसठ में हुआ है। अगर हम यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले किसका जन्म हुआ है इनमें से देखो, तो सबसे पहले तो इकसठ में हुआ है रविन्द्रनाथ टैगोर जी का, यानी कि सबसे पहले आएगा भाई डी, डन। इकसठ के बाद आएगा हमारा तिरसठ वाला आएगा फिर विवेकानंद जी, फिर आएगा हमारा बी, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे तो तिरसठ के बाद फिर बहत्तर वाला आएगा, फिर आएगा घोष जी, घोष हमारे ए ऑप्शन में है, और फिर हमारा कृष्णा मूर्ति जी आएँगे बाद में, वो है हमारे सी ऑप्शन में। तो D B C A, sorry D B A C, D B A C हमें सी ऑप्शन में नजर आ रहा है, जो कि हमारा यही आंसर होना चाहिए भाई। समझ पाए आप बात को? तो correct answer option number C इसका सही हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया भाई। तो इनका जन्म भी आप जरूर देख लें, ठीक है। जितने भी आपके पास दर्शन शास्त्र दिए गए हैं सिलेबस में, उनका जन्म मृत्यु ये पता हो, उनको किस उपनाम से जाना जाता है, है ना, और किस विचारधारा के वो व्यक्ति थे, है ना, किस विचारधारा के थे वो, ये आपको उनका पता हो। और एक एक डेफिनेशन उन्होंने जो दी है फेमस कोट, वो भी आपको पता होना उनके बारे में। आगे बढ़ो, तेईस पे पहुँचे हम। प्रकृतिवाद की मूल अवधारणा है, बताओ भाई। तो ये जो प्रकृतिवाद है, यथार्थवाद है, रचनावाद है, आदर्शवाद है, ये अवधारणा आपको इनकी पता होनी चाहिए, है ना। तो बताइए श्रेया जी, देवांशी जी, ओमनी, ओमी जोशी जी, तोमर जी, बताइए प्रकृतिवाद की मूल अवधारणा है विद्यार्थियों की रचनात्मक सोच पर ध्यान देना, रचनात्मक सोच पर, प्रकृतिवादी, ध्यान दो भाई, ठीक है। अगर आपने एक लाइन भी पढ़ी है ना प्रकृतिवाद की, तो बस आंसर आपके सामने ऐसे चमक रहा होगा एक ही बस। तो प्रकृतिवाद क्या होता है, उनकी अवधारणा क्या है, तो आप देखिएगा। शिक्षा को, को भविष्य की तैयारी के रूप में देखना, भविष्य, ये धार्मिक अनुभव के माध्यम से नैतिक मूल्यों का विकास करना, या प्राकृतिक नियमों का अध्ययन करना, उन्हें शिक्षा की प्रक्रिया में लागू करना। देखो भाई, तो ये जो थे ना प्रकृतिवादी जो अवधारणा है, नहीं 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 डी नहीं है भाई साहब, डी नहीं है।
डी नहीं है, बिल्कुल डी ही इसका आंसर है, ठीक है। चले वेरी गुड, मैं थोड़ा कंफ्यूज करने की आपको कोशिश कर रहा, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। देखो भाई, प्रकृतिवादी जो थे वो प्राकृतिक नियमों का अध्ययन करना और उन्हें शिक्षा की प्रक्रिया में लागू करना, यह है प्रकृतिवाद की अवधारणा, ठीक है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। जिस जिसने डी आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। तो इस बात को आपको समझना है, प्राकृतिक जो नियम है उनका अध्ययन करना और उसको शिक्षा की प्रक्रिया में लागू करना हमारा, डन, यही है। आगे बढ़ो भाई, आते हम चौबीसवें प्रश्न पे। क्वेश्चन ईयर, प्रश्नाव प्रश्नावली विधि को अन्य किस नाम से जाना जाता है? प्रश्नावली विधि मतलब क्वेश्चन ईयर। अब हम क्वेश्चन पूछेंगे तो ये किस विधि में आएगी हमारी? कागज पेंसिल विधि, या फिर योजना विधि में आएगी, या फिर किंडरगार्टन विधि आएगी, प्रक्षेपण विधि आएगी? खुद सोचो ना आप भाई, हम किसी से क्वेश्चन आंसर करेंगे तो आप हमारे पास कागज और पेंसिल होगी ना, तभी तो हम लिख रहे हैं ना। अगर आपने हम, हम क्वेश्चन करेंगे तो उस क्वेश्चन का जो भी आ, आंसर दे रहे हैं वहाँ सामने वाला, तो हम उसको कहीं ना कहीं उसको नोट कर रहे होंगे, तो हम इसको कागज पेंसिल विधि भी कहते हैं, प्रश्नावली विधि को। ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का, ठीक है ना। डन, करेक्ट करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। प्रश्नावली विधि, कागज पेंसिल विधि। क्लियर है सभी को? मतलब इसमें क्या होता है, प्रश्न पूछा जाता है, उससे सूचनाएँ एकत्रित की जाती है, जो भी उसके हिसाब से बातें बताई जा रही है व्यक्ति के द्वारा, उसको नोट किया जाता है। डन, आगे बढ़ो। रोर्शा का स्याही धब्बा उदाहरण है, ये परीक्षण निम्नलिखित में से किसका है? रोर्शा का स्याही धब्बा, रोर्शा का स्याही धब्बा उदाहरण, इसमें होता क्या है कि स्याही होती है, स्याही का धब्बों का सेट बनाया जाता है, स्याही के धब्बे ऐसे इनका एक सेट बनाया जाता है, ठीक है, और उसमें व्यक्ति के लक्षणों और व्यक्तित्व का आंकलन किया जाता है इस धब्बों के माध्यम से, ठीक है। तो उस विधि को जब आप पूरा अच्छे से इसको पढ़ेंगे तो समझ पाएंगे अच्छे से, ठीक है। तो अभी आप बताओ कि रोर्शा का स्याही धब्बा उदाहरण जो है ये कौन सी विधि के अंतर्गत आएंगी? स्वमूल्यांकन विधि आएगी, प्रक्षेपण विधि आएगी, पारिस्थितिक परीक्षण विधि या रेटिंग स्केल विधि आएगी? रेटिंग स्केल तो हो ही नहीं सकता ये, क्या कहते हैं आप, है ना। तो ये आ जाएगा हमारा प्रोजेक्शन मेथड में आ जाएगा, प्रेक्षेपण विधि में आएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। तो करेक्ट हमारा बी इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न छब्बीसवें क्वेश्चन पे पहुंचे भाई हम। जब हमने व्यक्तित्व वाला आपकी सिलेबस में साफ साफ दिया गया व्यक्तित्व का टॉपिक है ना, व्यक्तित्व वाला, व्यक्तित्व, व्यक्तित्व के प्रकार है ना, ये दिया हुआ है ये। तो जब हम ये व्यक्तित्व पढ़ रहे हैं तो ये अंतर्मुखी और बहिर्मुखी जो प्रकार बताए हैं, ये किसने बताए हैं? तो ये हमारा आ जाएगा, स्प्रंगर आएगा, क्रेप्स, क्रेचमर आएगा, युंग आएगा, सेल्डन आएगा, बताओ। ये जो है व्यक्तित्व के प्रकार दिए हैं, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी। तो क्योंकि व्यक्तित्व के ना बहुत सारे जो हमारे रहे हैं, जैसे सेल्डन है, स्प्रंगर है, क्रे, क्रेचमर है, इन सबने ना अलग अलग दिए हैं व्यक्तित्व के प्रकार अलग अलग बताए हैं सबने, किसी ने बताए हैं। उसी प्रकार इन्हीं में से अंतर्मुखी और बहिर्मुखी बताए हैं व्यक्तित्व के प्रकार को। ये कौन थे ये करेक्ट होगा। आगे बढ़ो भाई, हम पहुँचे सत्ताईसवें क्वेश्चन पे। बुद्धि सीखने की योग्यता है, ये कथन किसका है? दो भाई, बुद्धि जो है ये क्या है? सीखने की योग्यता है बुद्धि। तो अब ये स्टन मत कर देना आंसर। हालाँकि हम मानते हैं जो हमारा आईक्यू, जिसको हम बुद्धि लब्धि कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? बुद्धि लब्धि हम कह रहे हैं ना, बुद्धि लब्धि आईक्यू है ना। ये जो इसका जनक कहा जाता है, इसका जो जनक है ये हम किसको कह रहे हैं? अभी हमने पीछे भी बात कर रही है करी है, ये है विलियम स्टर्न को कह रहे हैं। कौन है? विलियम स्टर्न, बुद्धि लब्धि का जनक। और इसका हमने सूत्र भी देख लिया है, इसका फॉर्मूला भी हमने देख लिया है। मैं शॉर्टकट में बोलूं, एम ए अपॉन क्या है, C A multiply by hundred, है ना। ये हमने बात करी है I Q is equal to. तो एम ए क्या है इसमें? एम ए यानी कि मेंटल एज, मानसिक आयु जो है बच्चे की, है ना। और नीचे जो है ये क्रोनोलॉजिकल एज है, जिसको हम कह रहे हैं वास्तविक एज जो बच्चे की है, उसको डिवाइड कर देंगे, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे, हमारा बुद्धि लब्धि निकल जाएगा, आई क्यू उसका निकल जाएगा, ठीक है। तो ये जो है स्टर्न ने ये दिया है, इसका जनक जो है स्टर्न को माना जाता है बुद्धि लब्धि का। लेकिन जो बुद्धि सीखने की योग्यता है, ये जो कथन दिया है ना, ये बंकिंगम ने दिया है, बंकिंगम ने दिया जो है, ये हमारा आंसर इसका ये हो जाएगा। डन। तो ध्यान रखिए इस बात को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ो भाई, मुदालियर आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को कब सौंपी? बताओ भाई। अब ये आयोग वगैरह आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आपने देखा होगा, बिल्कुल सिलेबस के हिसाब से ही आपके मिक्स करें हमने, ताकि आपकी पाँचों यूनिट पे आपका ध्यान चला जाए, पाँचों यूनिट से आपको क्वेश्चन नजर आएँगे यहाँ पे। अब देखो मुदालियर आयोग की बात हो रही है, ये अपनी रिपोर्ट सरकार को कब सौंपी इन्होंने? 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को, या फिर उन्तीस सितंबर को तिरपन को, 29 अक्टूबर, 29 नवंबर को। मुदालियर आयोग ने दीजिए आंसर।
हम अट्ठाईसवां क्वेश्चन पे पहुँच चुके हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा 29 अगस्त 1953 करेक्ट होगा। मुदालियर आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपी थी, ए आंसर होगा इसका 29 अगस्त उन्नीस सौ तिरपन को। डन, आगे बढ़ो। माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन कब किया गया? लो जी, माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन, ये तो आपके लिए आपको पता होना ही चाहिए, है ना, हर हाल में। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, डॉक्टर लक्ष्मी स्वामी, लक्ष्मी नहीं लक्ष्मण स्वामी होगा ना, लक्ष्मण स्वामी, लक्ष्मण स्वामी मुदालियर, मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया गया। ठीक है, और ये गठन होता है कब? तो ये होता है 23 सितंबर 1952। हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सभी ने दिया है डी, बिल्कुल करेक्ट है। तो 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया गया। याद रहेगा, बिल्कुल याद रहना चाहिए। और आए हम अंतिम प्रश्न पे। हम ये जो हमारा पेडागोजी की हम बात कर रहे हैं ना, पेडागोजी, पेडागोजी के 30 क्वेश्चन पूछे जाएँगे आपके एग्जाम में, इसलिए हमने 30 क्वेश्चन का सेट बनाया है, है ना। तो ये तीसवां, पुनर्बलन की अवधारणा किस एक महत्वपूर्ण तत्व है? किसका एक महत्वपूर्ण तत्व है पुनर्बलन? तो पुनर्बलन वाला आपने पढ़ा ही होगा अच्छे से। तो अधिगम का शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत कहेंगे हम, ये क्रिया प्रसूत अनुबंधन, ये गेस्टाल्ट का सिद्धांत या अधिगम का परीक्षण और त्रुटि सिद्धांत है ये। तो ये आपके लिए एच डब्ल्यू रखा जाए क्या, बताओ? एच डब्ल्यू क्वेश्चन है ये आपके लिए, ठीक है। ये अंतिम प्रश्न आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन है।